करवा चौथ वाले दिन ये पांच उपाय बहुत ही आसान उपाय हैं। जिंदगी भर पत्नी की ओर खींचा रहेगा पति। दोस्तों, ये उपाय अपने करवा चौथ वाले दिन करने हैं। बहुत ही आसान से उपाय हैं जिनको कर कर आप अपनी ज़िंदगी में प्यार भर सकते हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं अपने बारे में बता देती हूँ। नमस्कार दोस्तों, मैं वीना गौतम। कैसे हैं आप सभी? मैं एस्ट्रोलॉजर, वास्तु कंसल्टेंट और रेकी मास्टर। आप सभी का मेरे चैनल changeyourfortune में स्वागत है। अगर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन समय समय पर आपको मिलते रहे। तो चलिए चलते हैं वीडियो की तरफ और उन उपाय की तरफ जो मैं आज बताने वाली हूँ आपको। आपने ये उपाय करवा चौथ वाले दिन करने हैं। बहुत ही सटीक उपाय हैं जिनको कर कर आप अपनी लाइफ में प्यार ही प्यार पा सकते हैं। अगर आपके और आप आपके पति के संबंधों में खिंचाव रहता है तो उसे दूर करने का आपके पास शानदार मौका है। आप करवा चौथ पर पांच खास उपाय करके इस दूरी को हमेशा के लिए मिटा सकती हैं। भारतीय संस्कृति में बहुत सारे ऐसे त्यौहार हैं जो परिवार के मूल्यों को मजबूत करते हैं। इन्हीं से एक त्यौहार है करवा चौथ। इस दिन सुहागनें अपने पति की लंबी उम्र के लिए व्रत रखती हैं और उनकी खुशहाली के लिए प्रार्थना करती हैं। इस बार यह व्रत तेरह अक्टूबर को रखा जाना है। इसे लेकर महिलाएं अपने स्तर पर तैयारी कर रही हैं। मान्यता है कि इस दिन अगर आप कुछ विशेष उपाय कर लेती हैं तो पति पत्नी के बीच ज़िंदगी में हमेशा प्यार बना रहता है और घर में माँ लक्ष्मी विराजमान रहती है। तो आइए मैं बताती हूँ उन उपाय को कि क्या वो उपाय हैं जिनको कर कर आप अपनी ज़िंदगी में प्यार ही प्यार पा सकती हैं, प्यार ही प्यार प्राप्त कर सकती हैं। अगर आपकी अपने पति के साथ अक्सर अनबन रहती है तो उस अनबन को दूर करने के लिए आप करवा चौथ पर खास उपाय करें। इस दिन बेसन से बने पांच लड्डू, पांच केले, आटा शक्कर के बने पांच पेड़े और ढाई सौ ग्राम चने की भीगी दाल गाय को खिला दें। कहा जाता है कि ऐसा करने से पति पत्नी के बीच मन की गांठ दूर हो जाती है और उनमें लगाव पहले से ज़्यादा बढ़ जाता है। अगर पति आपका आप पर ध्यान नहीं देता है, अक्सर आपसे दूर दूर रहता है, तो आप करवा चौथ वाले दिन माता गौरी के पुत्र गजानन की आराधना करें। उस दिन दुर्वा के साथ गुड़ की इक्कीस गोलियां बनाकर गजानन के अर्पित कर दें। ऐसा करने से पति में वियोग की भावना हमेशा के लिए दूर हो जाएगी और आपसे प्यार करने लगेगा। आपसे दूर होने की वो कोशिश भी नहीं करेगा, न ही सोचेगा। मेहनत के बावजूद पर घर में पैसा नहीं टिकता है, आर्थिक तंगी के वजह से घर में टेंशन रहती है, तो आप करवा चौथ वाले दिन ओम श्री गणी गणपताय नमः मंत्र का जाप कर भगवान गणेश को हल्दी की पाँच पाँच गांठें अर्पित कर दें। मान्यता है कि इस उपाय से घर की आर्थिक तंगी दूर होने लगती है।
और माँ लक्ष्मी के आगमन के संकेत मिलने लगते हैं। अगर पति पत्नी बिना वजह छोटी छोटी बातों पर लड़ने लगते हैं तो उनके बीच जब पहले जैसा भरोसा और प्यार नहीं रहा तो भी करवा चौथ का उपाय आपके जीवन में खुशहाली ला सकता है और ये उपाय आपके लिए फ़ायदेमंद हो सकता है। आप करवा चौथ वाले दिन ग्यारह गोमती चक्र को लाल रंग की सिंदूर के डिब्बे में रखकर कहीं छुपा दें। कहा जाता है कि इस उपाय को करने से पति पत्नी के बीच विश्वास की, अविश्वास की खाई दूर हो जाती है और विश्वास बना रहता है दोनों के अंदर। यदि आप कर्ज से बोझ से टूट चुके हैं, हर महीने किस्त चुकाने के बाद भी कर्ज कम नहीं हो रहा है तो करवा चौथ वाले दिन भगवान गणेश को घी गुड़ का भोग लगाएँ। साथ ही उनसे अपनी समस्या दूर करने के लिए प्रार्थना करें। पूजा के बाद उस गुड़ को किसी गाय को खिला दें। मान्यता है कि इस उपाय को करने से घर में आमदनी बढ़ने लगती है और कर्ज के धीरे धीरे जो भी हैं वो ख़त्म होने लगते हैं, कर्ज के ख़त्म होने के योग बनते हैं। ज्योतिष शास्त्र में बताया गया है कि यदि पति पत्नी के बीच रिश्ता ठीक नहीं है या फिर अक्सर ही दोनों के बीच लड़ाई झगड़ा रहता है तो ऐसे में करवा चौथ के दिन बरगद के पेड़ का पत्ता लेकर उस पर लाल रंग से यह चीज़ें लिख दें जो आपने अपने पति में देखना चाहती हैं। इसके बाद इस पत्ते को गोल मोड़कर अपने सिर के सात बार घुमाकर शाम के समय किसी बहती नदी या जल में प्रवाहित कर दें। ऐसा करने से जल्दी आपके जीवन में खुशहाली आएगी और आपको अच्छे संकेत मिलने लगेंगे। यदि पति पत्नी के रिश्ते में अविश्वास आ जाए तो और पति पत्नी का रिश्ता ठीक से नहीं चल पाता है तो ऐसे में यदि किसी पति पत्नी के बीच विश्वास की कमी है तो करवा चौथ के दिन लाल रंग के रेशमी कपड़े में दो गोमती चक्र और 50 ग्राम पीली सरसों बांधकर एक कागज़ पर अपने पति का नाम लिखकर साथ में बांधें। अब इस पोटली को किसी ऐसी जगह पर रख दें जहां साल भर कोई इसको देख ना सके और अगले साल करवा चौथ के दिन इसे खोलें। ऐसा करने से पति पत्नी के बीच का संबंध मजबूत होता है। दोस्तों, ये बहुत ही अचूक उपाय हैं और जिन पति पत्नी में आपस में झगड़ा रहता है, तनाव रहता है, अविश्वास हो गया है दोनों के बीच में, तो उन लोगों को ये उपाय ज़रूर करने चाहिए और इससे लाभ उठाना चाहिए। करवा चौथ वाले दिन ये उपाय कीजिए, फिर देखिए आपकी ज़िंदगी में कैसे प्यार प्रेम बढ़ता है दोनों के बीच। ये वीडियो यहीं तक थी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करें ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन समय समय पर मिलती रहे। मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you.